आखिर आपका प्रधानमंत्री कैसे चुनकर आता है और उस चुने जाने की प्रक्रिया में आपके वोट का कितना महत्व है? अब आप सोचेंगे कि ऐसे तो ये लोग आपस में सहमति करके किसी को भी पीएम चुन लेंगे। तो जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही हो सकता इलेक्शन का टाइम है, कुछ ही दिनों में आपके यहाँ वोटिंग शुरू हो जाएगी तो हमने सोचा कि क्यों ना जिस इलेक्शन में आप वोट देने जा रहे हैं उसके बारे में बताया जाए, एक डिटेल्ड जानकारी। आखिर आपका प्रधानमंत्री कैसे चुनकर आता है और उस चुने जाने की प्रक्रिया में आपके वोट का कितना महत्व है या है भी या नहीं, ये जानना आपका अधिकार है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, हमने बहुत ही आसान भाषा में आपको ये समझाने की कोशिश की है। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, इससे हमें आप तक इन वीडियोज के माध्यम से पहुंचने में मोटिवेशन मिलती है। ये है हमारा पार्लियामेंट। ये दो हाउसेज से मिलकर बनता है। एक होता है लोकसभा, जिसको हम लोअर हाउस कहते हैं, और दूसरा होता है राज्यसभा, जिसको हम अपर हाउस कहते हैं। और ये दो हाउसेज मिलके हमारे देश के लिए लॉज बनाते हैं, जो कि पास होने के बाद प्रेसिडेंट Of India के थ्रू इम्प्लीमेंट कराया जाता है पूरे देश में। अब भारतीय संविधान के अकॉर्डिंग राज्यसभा में मैक्सिमम 250 मेंबर्स होते हैं, जिसमें 245 मेंबर्स अभी के टाइम में है, और लोकसभा में मैक्सिमम पाँच सौ बावन मेंबर्स हो सकते हैं, जिसमें 545 अभी के समय में है। अब ये जो मेंबर्स हैं इनको हम और आप मिलकर ही उस पार्लियामेंट में भेजते हैं, जो कि हमारे लिए ही लॉज बनाते हैं। अब सवाल ये है कि आखिर ये मेंबर्स वहां जाते कैसे हैं? तो भारत में मेनली तीन तरीके के इलेक्शंस होते हैं। पहला होता है lok sabha election, जिसको कि हम general elections के नाम से भी जानते हैं। दूसरा होता है राज्यसभा का इलेक्शन, और तीसरा होता है स्टेट असेंबली इलेक्शन। लेकिन आज हम सिर्फ lok sabha election के बारे में बात करेंगे। अगर आपको और भी सारे इलेक्शंस के बारे में जानना है तो कमेंट में लिखिएगा, हम अगली वीडियो उस पर ही ले आएंगे। तो आगे बढ़ते हैं। lok sabha election हर पांच साल में भारत में कराया जाता है, जिसमें हम और आप वोट डालकर 543 सीटों पर अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स पार्लियामेंट में भेजते हैं। अब आप सोचेंगे कि अभी मैंने ऊपर 545 सीट कहा था और अब मैं 543 सीट कह रहा हूं। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि 545 में से 543 मेंबर्स ही हम इलेक्ट कर सकते हैं, बाकी के दो member directly president of India करते हैं। अब आप सोचेंगे कि ये 543 सीट्स कैसे बनते हैं? तो पहले से ही ये सीट्स डिस्ट्रीब्यूटेड हैं उनके पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग। जैसे कि उत्तर प्रदेश को सबसे ज्यादा सीट्स मिलती हैं 80 सीट्स, जो कि पूरे देश में सबसे ज्यादा है, क्योंकि इनकी पॉपुलेशन भी पूरे देश में सबसे ज्यादा है। ऐसे ही हर स्टेट को उनके हिसाब से सीट अलॉट किए जाते हैं। ये आपके सामने वो लिस्ट है जिसमें आप देख सकते हैं कि पूरे देश में किस किस स्टेट में कितने सीट हैं। अब इन सब सीट्स के लिए हर एरिया में डिफरेंट डिफरेंट पार्टी से कैंडिडेट्स खड़े होते हैं, जिसमें से कि हम किसी एक कैंडिडेट को चूज करके वोट करते हैं। वोटिंग के बाद जिस भी पार्टी के 50% से ज्यादा वोट आते हैं वो सरकार बना लेती है। मतलब पार्टी को lok sabha election में जीतने के लिए 272 सीट्स होने चाहिए। जैसे कि लास्ट इलेक्शन में BJP के पास 282 सीट्स थी और एनडीए के साथ मिलकर 363 सीट्स हो गए थे। अब जो लोकसभा मेंबर्स मेजोरिटी में है वो आपस में वोट करके देश का प्रधानमंत्री चुनते हैं। मतलब आप उन मेंबर्स को चूज करते हैं और वो मेंबर्स देश के प्रधानमंत्री को चूज करते हैं। अब आप सोचेंगे कि ऐसे तो ये लोग आपस में सहमति करके किसी को भी पीएम चुन लेंगे, तो जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही हो सकता है। लेकिन इस चीज से बचने के लिए संविधान में पीएम पद के लिए कुछ क्राइटेरियाज तय किए गए हैं। जिस भी व्यक्ति को लोकसभा मेंबर्स चूज करेंगे एज अ पीएम कैंडिडेट, वो इन सब क्राइटेरियाज में फुलफिल्ड होना चाहिए। अब वो क्राइटेरियाज क्या है? तो पहला क्राइटेरिया है कि कैंडिडेट देश का नागरिक होना चाहिए। दूसरा ये है कि राज्यसभा या लोकसभा का कैंडिडेट मेंबर होना चाहिए, जिसमें अगर वो राज्यसभा का मेंबर है तो उनकी उम्र 25 साल से ज्यादा होनी चाहिए और अगर लोकसभा के मेंबर है तो उनकी उम्र 30 साल से ज्यादा होनी चाहिए। और लास्ट में ये है कि वो कैंडिडेट किसी भी गवर्नमेंट पोजीशंस पे नहीं होना चाहिए। तो ऐसे चूज होकर आता है हमारे देश का प्रधानमंत्री। तो कमेंट में लिखिएगा कि इस बार के इलेक्शंस में आपको क्या लगता है देश का प्रधानमंत्री कौन बनने वाला है। आई होप आपकी अंडरस्टैंडिंग इस टॉपिक पर पहले से बेहतर हुई होगी। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।